Good morning all of you, मैं Dr.Surjeet आपका अपने चैनल में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। बच्चों आइए आज बात करते हैं ugc net jrf के history सब्जेक्ट की। ठीक है बच्चों, पेपर 2 history. भारतीय इतिहास में सर्वाधिक प्राचीन राज्य भाषा थी, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ज़्यादातर लोग बच्चे इसमें गलत करते हैं। ऑप्शन है संस्कृत, प्राकृत, तमिल प्राकृत, अपभ्रंश। तो बच्चों आंसर आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, तमिल प्राकृत, संस्कृत नहीं थी बच्चों। कुछ ज़्यादातर बच्चे संस्कृत लगाएंगे यहाँ पर, तो संस्कृत सर्वाधिक प्राचीन राजभाषा नहीं थी। ठीक है बच्चों, तमिल प्राकृत भाषा सर्वाधिक प्राचीन प्राचीन थी। प्राचीन भारत में किन दो राज्यों राजाओं के चक्रवर्ती होने के साक्ष्य हैं? इंद्र वरुण, अशोक चंद्रगुप्त द्वितीय, विक्रमादित्य अशोक, अशोक समुद्रगुप्त। बच्चों स्क्रीन तो आपको आंसर दिख ही रहा है, सर्वाधिक जो दो राजाओं के चक्रवर्ती होने का साक्ष्य मिलता है वह अशोक व समुद्रगुप्त के संबंध में मिलता है। ठीक है बच्चों, चलिए क्वेश्चन नंबर 3 देखते हैं। ईसा की आरंभिक शताब्दियों में सिक्कों के सांचे किस चीज के बने होते थे? पक्की मिट्टी के, तांबे के, कच्ची मिट्टी के, कांसे के। बच्चों आरंभ में, प्रारंभ में जो वहाँ पर आहत सिक्के बनाए जाते थे तब सांचे जो हुआ करते थे पक्की मिट्टी के बना हुआ करते थे। ठीक है बच्चों, दूसरी शताब्दी के ईंटों के बने 22 कुएं किस स्थान से प्राप्त हुए? दूसरी शताब्दी ईस्वी के ईंटों के बने हुए 22 कुएं किस स्थान से प्राप्त हुए हैं? पेडुवाकुर, दायमाबाद, नागार्जुनकोंडा और भटकल। बच्चों पेडुवकूर से दूसरी शताब्दी ईस्वी के ईंटों के बने 22 कुएं प्राप्त हुए हैं। ठीक है बच्चों, स्त्री अपने स्त्री धन के साथ अपनी अचल संपत्ति को भी बेच सकती है तथा गिरवी रख सकती है, यह कथन किस टीकाकार का है? मनु का, कात्यायन का, विघ्नेश्वर का, जीमूतवाहन का। बच्चों कात्यायन स्त्रियों का समर्थक थे और ये बोलते थे स्त्री को अपना स्त्री धन मीन्स जब उसकी शादी होती है अपने उसके माता पिता ने जो उसे संपत्ति दी वो उसे ले जा सकता है और अचल संपत्ति भी बेच सकती है तथा गिरवी रख सकती है। यह कथन कात्यायन ने कही है। मनु तो ऐसा कहेगा ही नहीं क्योंकि मनु कट्टर विरोधी था नारियों का। ठीक है बच्चों, देखिए रामायण, महाभारत और पुराणों को सुनने का अधिकार शूद्रों के साथ साथ स्त्रियों को कब प्राप्त हुआ? मौर्य काल में, कुषाणों के काल में, गुप्त काल में, हर्षवर्धन के काल में। बच्चों रामायण, महाभारत, पुराण को सुनने का अधिकारों को शूद्रों को जो अधिकार व स्त्रियों को जो अधिकार प्राप्त हुआ है वह गुप्त काल में हुआ है, क्योंकि उस समय हो क्या रहा था, देखो तब यहाँ पर बौद्ध और जैनों का उत्कर्ष हो रहा था, जिससे कि लोगों का हिंदू धर्म का अप अपरदन हो रहा था, मीन्स उनका हिंदू धर्म का महत्व कम हो रहा था, जिस कारण हिंदू धर्म में बदलाव हुआ और ये शूद्रों के साथ साथ स्त्रियों को भी सुनने का अधिकार दिया गया। ठीक है बच्चों, चलिए क्वेश्चन नंबर सात देख लेते हैं। नीचे दिए गए युग्म में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? अशोक अंग्रेजों के पूर्व सबसे बड़े भाग का शासक, अशोक अंग्रेजों से पूर्व सबसे बड़े भाग का शासक, चंद्रगुप्त द्वितीय मौर्य वंश का पहला शासक और पुलकेशी द्वितीय उत्तर भारत में विजय करने वाला और हर्षवर्धन भारत का अंतिम हिंदू शासक। कौन सा सही सुमेलित नहीं है बच्चों? यहाँ पर चंद्रगुप्त द्वितीय मौर्य वंश का पहला शासक नहीं था, चंद्रगुप्त प्रथम मौर्य वंश का पहला शासक था, जो कि जो कि यहाँ पर मौर्य वंश के शासन की स्थापना नंद वंश का नंद नंद वंश को अपदस्थ करके करता है। ठीक है बच्चों, चलिए आगे क्वेश्चंस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ, मौर्य वंश मौर्य काल में राज्य कोषीय कोष और भंडागार का संरक्षकों का संरक्षक कौन होता था? सन्निधाता, समाहर्ता, रज्जुक, संग्रह संग्रहित। बच्चों, मौर्य काल में राजकीय कोषागार और भंडागार का संरक्षक सन्निधाता कहलाता था। ठीक है बच्चों, दक्षिण भारत में शैव नयनार संतों की संख्या कितनी थी? बारह, आठ, तिरसठ, बहत्तर। नयनार शैव जो नयनार संत होते हैं उनकी बात करें तो नयनार संत तिरसठ हुए थे, सिक्सटी थ्री। चलिए क्वेश्चन आगे देखते हैं। निम्नलिखित शासकों में से कौन शैव मत का संरक्षक था? शैव मत का संरक्षक था तो यहाँ पर मिहिरकुल, यशोवर्धन, शशांक, हर्षवर्धन। आंसर क्या हो जाएगा बच्चों यहाँ पर? मिहिरकुल, यशोधर्मन, शशांक, हर्षवर्धन सभी शैव मत के संरक्षक थे। आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पर डी। चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह देख लेते हैं। विष्णु की चतुर्भुजी मूर्तियां किस काल से मिलने लगती हैं? गुप्त काल से, हर्षवर्धन काल से, राजपूत काल से, मुगल काल से। बच्चों, विष्णु की चतुर्भुज मूर्तियां राजपूत काल से मिलनी प्रारंभ होती हैं। ठीक है। जैन मत में मनुष्यों की तीन श्रेणियां, जैन मत में मनुष्यों के तीन श्रेणियां दी गई हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक असंबद्ध है? अव्रती, अणुवर्ती, सर्वत्रवर्ती, गुणवत्ती। बच्चों, अणुवत्ती, सर्वत्वत्ती और गुणवत्ती दिया गया है। यहाँ पर सर्वत्री, अणुवत्ती और अवर्ती। यहाँ पर जैन मत में मनुष्य की श्रेणियां तो हैं, गुणवत्ती, गुणवत्ती यहाँ पर जैन मत में मनुष्य की श्रेणी नहीं है, तो आंसर आपका हो जाएगा डी। भगवत धर्म का उद्भव निम्नलिखित में से किस स्थान पर हुआ? गांधार में, पाटलिपुत्र में, काशी में, मथुरा में। तो बच्चों भगवत धर्म का उद्भव यहाँ पर मथुरा में हुआ था। ठीक है बच्चों, बौद्ध साहित्य में महावीर को किस नाम से अभिहित किया गया है? बौद्ध साहित्य में, ठीक है बच्चों, महावीर को जो कि जैन धर्म के प्रवर्तक थे, इन्हें किस नाम से अभिहित किया गया है? बोधिसत्व, जिन, अरहत, निगंठ, नाथपुत्र। बच्चों यहाँ पर महावीर भगवान को बौद्ध साहित्य में निगंठ नाथपुत्र नाम से अभिहित किया गया है। पंच रात्र धर्म में पांच देवता की आराधना होती है, निम्न में से कौन सा उनमें एक नहीं है? संघर्षण, नारद, प्रद्युमन, अनिरुद्ध। बच्चों पंचरात्र धर्म में नारद देवता के रूप में पूजा नहीं की जाती है नारद की। ठीक है बच्चों, चलिए फटाफट करते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह। दक्षिण भारत की प्राचीनतम भक्ति रचना दस ओइस का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? सुब्रह्मण्यम, मरियम्मी, कोरैवरी, मुरुगन। बच्चों प्राचीनतम भक्ति रचना जो दक्षिण भारत की दस ओइस है उसमें मुरुगन का उल्लेख है। मुरुगन कौन? दक्षिण भारत में कार्तिकेय जो भगवान शिव और पार्वती के पुत्र हैं, ठीक है, उन्हें बोला जाता है द्वितीय पुत्र है, प्रथम गणेश है, और जो कार्तिकेय उन्हें दक्षिण भारत में मुरुगन नाम से पूजा जाता है। ठीक है बच्चों, उदयनाचार का संबंध, उदयनाचार का संबंध निम्नलिखित में से किस दर्शन से है? वैशेषिक, न्याय, योग और वेदांत। बच्चों उदयनाचार का संबंध न्याय से है। षट दर्शनों में प्राचीनतम कौन सा है? वैशेषिक, न्याय, सांख्य, योग। बच्चों प्राचीनतम षट दर्शनों में प्राचीनतम सांख्य दर्शन है। ठीक है बच्चों, चलिए क्वेश्चन यहाँ पर नेक्स्ट देख लेते हैं। कुबेर उत्तर वैदिक साहित्य में निम्नलिखित में से किस उपनाम से उल्लेखित है? धनराज, दिक्पाल, वैस वैश्रवण, वज्रश्रवस। बच्चों कुबेर उत्तर वैदिक साहित्य में वैश्रवण नाम से उल्लेखित है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देख लेते हैं बच्चों। निम्नलिखित में से कौन वरुण के अतिरिक्त तीन अन्य लोकपाल में अब में परिगणित नहीं है? यम, इंद्र, यक्ष, कुबेर। बच्चों वरुण के अतिरिक्त तीन अन्य लोकपाल में परिगणित नहीं है, वह है यक्ष।
लोकपाल के रूप में कुबेर, इंद्र और यम का वर्णन मिलता है, पर यहाँ पर यक्ष का लोकपाल के रूप में वर्णन नहीं मिलता है। दक्षिण भारत में शिव का विवाह मीनाक्षी से लोक प्रचलित है। मीनाक्षी किसकी पुत्री मानी जाती है? चिदम्बरम की, पांड्यराज की, राजराज प्रथम की, कुलोतुंग की। बच्चों, मीनाक्षी का मंदिर, मीनाक्षी देवी का टेम्पल मदुरई शहर में है, जो कि तमिलनाडु का काफ़ी प्रसिद्ध शहर है। अपने भारत का बहुत ही अच्छा शहर है। आप कितना खूबसूरत है, कभी मौका मिले तो जाइए मदुरई में। पहले वीडियो में मैं बता चुका हूँ, मीनाक्षी देवी का मंदिर बहुत प्रसिद्ध है। चलिए यहाँ बात करते हैं फिर, मीनाक्षी जो देवी थी यह पांड्य राज्य की पुत्री मानी जाती है परंपरा अनुसार। ठीक है बच्चों, क्वेश्चन नंबर बाईस देख लेते हैं। उत्तर भारत के कैलाश की तरह दक्षिण भारत का कैलाश पांडिचेरी के पास अवस्थित है। वहाँ के मंदिर का क्या नाम है? कैलाशनाथ मंदिर, बृहदेश्वर मंदिर, मीनाक्षी मंदिर, चिदम्बरम मंदिर। बच्चों, दक्षिण में चिदम्बरम मंदिर है जो कि पांडिचेरी के पास स्थित है। ठीक है बच्चों, दशा द्वादशा अलवर वैष्णव संतों की रचना का संग्रह क्या कहलाता है? तिवरम, नलाइरम, तिस्कुराल, अगम। बच्चों, द्वादश अलवर वैष्णव संतों की रचना का संग्रह नला नला ईरम कहलाता है, नला ईरम कहलाता है। प्रोनाउंसिएशन थोड़ा सा तमिल है यहाँ पर, तो थोड़ा गलती हो सकती है, बट आप लोग जो है थीम को पकड़िए। कन्याकुमारी की पूजा का उल्लेख किस स्रोत में मिलता है? अशोक के अभिलेख में, Periplus of the Erythraean Sea में, गरुड़ पुराण में, विष्णु पुराण में। बच्चों, Periplus of the Erythraean Sea में कन्याकुमारी की पूजा का उल्लेख मिलता है, जो कि किसी अज्ञात विदेशी रचना, विदेशी व्यक्ति की रचना है, Periplus of the Erythraean Sea. Narataki किस ग्रंथ का भाग है? रामायण, महाभारत, अध्यायी, महाभाष्य। नारायणी, नारायणी जो है महाभारत का भाग है। ठीक है बच्चों, चलिए क्वेश्चन नंबर 26 देख लेते हैं। बौद्ध संघ के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? दास सैनिक ऋणी आश्रित व्यक्ति संघ की सदस्यता के योग्य नहीं माने जाते हैं। संघ की पूर्ण सदस्यता 20 वर्ष की आयु के बाद ही मिल सकती है। संघ में सभी पूर्णिमा एवं अमावस्या की संध्या में उपवस्त का आयोजन होता है, पतिमोक्ष का पाठ होता है। ठीक है बच्चों, क्वेश्चन नंबर यहाँ डी देख लीजिए। केवल तिब्बत में संघों में भिक्षुओं कराने का निषेध था। बच्चों यहाँ पर आंसर आपका डी।
ठीक है बच्चों, क्वेश्चन नंबर 27 देख लेते हैं। ब्रजयान के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? ब्रजयान का संबंध 8वीं शताब्दी में बिहार बंगाल में पल्लव वंशियों के संरक्षण में हुआ था। ठीक है, इसमें बौद्ध एवं बोधिसत्व की पत्नी तारा का कल्पना की गई है। इसमें एक प्रसिद्ध षड अक्षर मंत्र जो कि ओम मणि पद्मे हुम, ओम मणि पद्मे हुम का उल्लेख मिलता है। इसमें पापाचारों के त्याग पर सर्वाधिक बल दिया। कौन सा बच्चों असत्य है? यहाँ पर डी आंसर सत्य है। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर पापाचारों पर बहुत ज़्यादा जोर नहीं दिया गया है। क्वेश्चन नंबर डी देख ट्वेंटी एट देख लेते हैं। महायान की मान्यताओं के से निम्नलिखित में से कौन सा तथ्य असंबद्ध है? सभी जीवधारी निर्वाण प्राप्त कर सकें और बुद्ध हो जाएंगे। मनुष्य को आर्यत की अपेक्षा बोधिसत्व बनने का उपयोग करना चाहिए। ठीक है बच्चों, यह ऐसा संप्रदाय है जिसमें ना तो देवता है ना ही कोई आत्मा। बच्चों अभी मैंने बताया तारा की ये उपासना करते थे, तो यहाँ सर डी सी हो जाएगा। संसार दुख से परिपूर्ण है परंतु निराश नहीं होना चाहिए। ठीक है बच्चों, क्वेश्चन नंबर 28, महायान के त्रिकाय सिद्धांत में से कौन सा असंबद्ध है? संभव संभोग काय, धर्म काय, जरा काय, निर्वाण काय। महाकाय महायान धर्म जो बौद्ध धर्म की एक शाखा है, वहाँ पर त्रिकाय सिद्धांत है, तो वहाँ पर त्रिकाय सिद्धांत संभोग काया और धर्म काया निर्वाण काया का उल्लेख तो मिलता है, जरा काया का उल्लेख नहीं मिलता है। तो आंसर हो जाएगा आपका सी। ब्रजयान का उद्भव कब हुआ? ब्रजयान शाखा का उद्भव तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व में, पांचवीं शताब्दी ईस्वी में, छठी शताब्दी ईस्वी में, आठवीं शताब्दी ईस्वी में। कब हुआ था उद्भव बच्चों? आठवीं शताब्दी ईस्वी में। यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, यह अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और यदि चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much, have a nice day, God bless you all of you.